Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज हम लोग ये वाला makeup लुक क्रिएट करने वाले हैं जो कि बहुत ही सिंपल और प्रिटी ग्रीन कलर का मैंने स्मोकी I look create किया है। और अगर आप मेरी चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और हिट the like button, मुझे मोटिवेशन मिलता है। और मैं इंस्टाग्राम पे भी बहुत ही एक्टिव हूँ तो आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो। सो, अभी हम लोग ये makeup लुक क्रिएट करते हैं, let's go. सो, अभी हम लोग लेंगे ये वाला प्राइमर जो कि इनसाइट का है और बहुत ही अफोर्डेबल है। पर्सनली मुझे प्राइमर लगाना बहुत ही अच्छा लगता है और ये कभी स्किप नहीं करना चाहिए आपको, क्योंकि आपके पोर्स को क्लोज कर देगा ये और अच्छे से makeup सेट हो सेट होता है इससे। और ये पोर्स मिनिमाइज़र प्राइमर है तो आप इसको लगा सकते हो जिसके बहुत ही सारे ओपन पोर्स हो, आपको महंगा वाला लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो, अभी हम लोग लेंगे ये लूमी क्रीम जो हमें थोड़ा ग्लास फिनिश देगा हमारे makeup को। और ये ऑलमोस्ट खाली हो गई है। मैं इसको बहुत ही यूज़ करती हूँ एज अ हाइलाइटर और एज अ लूमी क्रीम, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा ग्लो आता है, आप देख सकते हो। मेबेलिन फिट मी फाउंडेशन, ये वाला फाउंडेशन मैं मेरा गो टू फाउंडेशन है, ये बहुत ही अच्छा है और बहुत ही अफोर्डेबल भी है। मैंने यहाँ नीचे मिरर रखा है तो मैं उसमें देख के कर रही हूँ अभी। बहुत ही सिंपल makeup होगा ये। सो कंसीलर भी फिटमी का ही है। थोड़ा मैं यहाँ पे लगाऊंगी, थोड़ा यहाँ पे। अभी मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर दूंगी अपर मोशन में। मेरे पीरियड्स आने वाले हैं इसलिए मुझे यहाँ पे इतना ब्रेकआउट्स हुआ है कि क्या बताऊं मैं, बहुत सारे पिंपल्स आए हैं मुझे, वरना मुझे इतने पिंपल्स आते नहीं है, बट जब मेरा पीरियड आने का टाइम होता है तो मेरी स्किन बहुत ख़राब हो जाती है, वरना मेरी स्किन इतनी ख़राब नहीं है। बहुत ही डेजर्ट ड्राई है, उसकी केयर मुझे बहुत ही करनी पड़ती है मेरी स्किन की कि मैं क्या बताऊँ। मुझे दिन में तीन चार बार मुझे मॉइस्चराइज़र लगाना पड़ता है और बॉडी लोशन भी लगाना पड़ता है। मेरी पूरी बॉडी ड्राई है।
सो गर्ल्स, मैं ना अभी मेरा ये मोनिटाइज हो जाए मेरी चैनल, उसके बाद मैं मेरी सेपरेट ब्यूटी चैनल बनाने का सोच रही हूँ। तो आप मुझे, मैं वो बनाऊँ तो आप मुझे उसमें भी फॉलो कर देना। और अभी मेरे भाई की ना शादी होने वाली है, तो मैं वहाँ का प्रॉपर व्लॉग बनाने वाली हूँ। शादी का पूरा प्रॉपर व्लॉग होगा, यहाँ पे भी होगा क्योंकि मुझे यहाँ पे भी बहुत सारी शॉपिंग करनी है। बट ट्रेडिशनल वेयर मैं गुजरात से ही लेती हूँ। अगर आपको पता नहीं है तो मैं गुजराती हूँ, प्रॉपर काठियावाड़ी। तो मुझे ट्रेडिशनल कपड़े तो मुझे वहाँ पे ही मतलब लेने पसंद है। यहाँ पे बहुत कॉस्टली भी होते हैं और इतने सारी वेराइटी भी नहीं होती। तो कौन एक्साइटेड है मेरा वो व्लॉग देखने के लिए? मैं वहाँ पे सारी चीज़ें डालने वाली हूँ। मैं जहाँ पे शॉपिंग करने वाली हूँ वहाँ पे बांधनी बहुत ही फेमस है, तो मैं वहाँ का भी व्लॉग बनाना ज़रूर चाहूँगी। और मैं आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच करने वाली हूँ, तो आप वो भी देखना, क्योंकि मैं रेडीमेड कपड़े नहीं लेती, मैं सिर्फ वेस्टर्न जो आउटफिट पहनती हूँ वही रेडीमेड लेती हूँ। बाकी मैं सब कुछ डिज़ाइन करवाती हूँ मटेरियल लेके। तो आप वो सब कुछ देखेंगे, मैं सारा व्लॉग बनाने वाली हूँ। बट प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आ, इतने सारे लोग मेरे वीडियोस देखते हो आप लोग, बट सब्सक्राइब नहीं करते। और कोई कोई तो सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब करता है। मतलब प्लीज़ करो, क्योंकि सपोर्ट तो आप ऑब्वियसली कर ही सकते हो। मैं अभी अभी मेरी चैनल स्टार्ट हुई है तो उससे मुझे डीमोटिवेट हो जाता है कोई मुझे अनसब्सक्राइब करता है तो। तो प्लीज़ अनसब्सक्राइब मत करो, उल्टा सब्सक्राइब करो मुझे और मोटिवेट करो। और आपको व्लॉग में तो बहुत मज़ा आने वाला है। मैं अगर मेरी मम्मी के यहाँ पे गई ना तो बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि मेरी बहुत बड़ी फैमिली है और कोई ना कोई तो कंटेंट वहाँ पे निकलेगा ही निकलेगा हर रोज़। क्योंकि वहाँ पे शादी वाला घर होगा तो मैं एक दिन भी घर नहीं रुकने वाली हूँ। और मैं वन एंड हाफ ईयर के बाद जाने वाली हूँ गुजरात मेरे मम्मी के यहाँ पे। और मेरे इन लॉज भी गुजरात में ही है, बट जो मेरा गांव है उससे one one and half hour दूर है। मैं वहाँ पे भी जाऊँगी, मैं ट्राई करूँगी कि मैं वहाँ का भी व्लॉग करूँ, क्योंकि मेरी लाइफ यहाँ से वहाँ बहुत ही डिफरेंट है। आपको बहुत कुछ अलग चीज़ें देखने को मिलने वाली है। ओके, बहुत हो गई बात, हम लोग makeup कंटिन्यू करते हैं। सो, अभी कॉन्टोरिंग कर लेते हैं हम। ये अपने फेस को चीज़ल दिखाने में बहुत ही हेल्प करता है।
मैं मेरे भाई की शादी में सोच रही हूँ कि पूरा व्लॉग करूँ अच्छे से और I wish के उसमें अच्छे से व्यू आ जाए, क्योंकि यार व्यू ही नहीं आ रहे इतना। वैसे मेरे सब्सक्राइबर के अकॉर्डिंग इतने व्यू बराबर होते हैं, बट फिर भी ये दिल मांगे मोर। ब्यूटी ब्लेंडर कहाँ पे है? मैं छोटा सा ब्रश लेंगे और ये कॉन्टूरिंग को ब्लेंड करेंगे। मुझे ना ऐसे चिट चैट वीडियोस बहुत ही पसंद है, बट अभी मेरे इतने सारे फॉलोअर्स नहीं है और किसी किसी को सिर्फ makeup ही सीखना होता है, चिट चैट वीडियोस नहीं पसंद होते हैं। जब मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मुझे उससे कनेक्ट करना बहुत ही अच्छा लगेगा। मैं ऐसे वीडियो ज़रूर बनाना चाहूँगी, चिट चैट विथ makeup, क्योंकि मालविका शीतलानी ऐसे ही वीडियो बनाती है और मुझे बहुत ही पसंद है। और वो जब बात करती है, ओ my God, सारी बातें रिलेटेबल होती है, इसलिए मुझे वो बहुत ही पसंद है। वो मेरी फेवरेट यूट्यूबर है और that quirky miss भी मेरी फेवरेट यूट्यूबर है। वो दोनों मैं उसको बहुत टाइम से मतलब फॉलो करती हूँ और वो मेरी इंस्पिरेशन है। बट I love makeup, तो मुझे makeup के वीडियोस और व्लॉग तो मुझे बहुत ही पसंद है। मैं जल्दी चालू करने वाली हूँ। I wish कि वो चल जाए। और प्लीज़ अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने में क्या जाता है? आप इतनी क्यूट लड़की को सब्सक्राइब करना नहीं चाहोगे क्या? और अभी मैं लर्निंग प्रोसेस में हूँ, मैं डे बाय डे मतलब इम्प्रूव करना चाहती हूँ और कर रही हूँ। तो मैं पेयर्स का सोप ले रही हूँ और इसमें मैंने ना makeup फिक्सर डाला है और उससे मैं मेरा आईब्रो डिफाइन करने वाली हूँ। और तो पहले आपको इसको उल्टी साइड में ऐसे करना है पूरा। मुझे ना बूशी आईब्रो बहुत ही पसंद है। आई, आ, अभी मैं ये आईब्रो डिफाइनिंग किट अंदर लेने गई ना, दरवाजे में मेरी ये उंगली आ गई और मुझे इतना दर्द हो रहा है, बाप रे बहुत दर्द हो रहा है। मुझे ये वाला स्टेप बहुत ही पसंद है। आईब्रो डिफाइनिंग से पूरा लुक चेंज हो जाता है। आई हम लोग ये कलर लेने वाले हैं एज अ ट्रांजिशन कलर।
सो, अभी मैं कुछ ना अलग ट्राई करने का सोच रही हूँ, तो मुझे ना ग्रीन कलर का आई शेडो करना है विथ स्मोकी आईज। चलो आज तो कुछ अतरंगी ट्राई करना है मुझे। और इसमें अभी हम लोग लेंगे थोड़ा सा ब्लैक कलर और थोड़ा सा ये purple colour, purple black mix mix mix, और हम यहाँ पे आउटर क्रीज पे लगाएंगे, आउटर we. ये कलर बहुत ही अच्छा। मैं जब क्लाइंट में होती हूँ ना तो मैं ना ऐसे कलर नहीं लगाती क्योंकि उसको पसंद ही नहीं आते, फिर वो निकलवाते हैं मेरे से, तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। एक बार makeup हो गया और फिर निकलवा देते हैं, इतना अच्छा लगता हो, इतना अच्छा लगता है फिर भी। और अभी भी फिर अभी भी मेरा एक ऑर्डर है, तो मैं अभी जाने वाली हूँ गोवा। अगर आपको मुझे एज अ मैं फ्रीलांसर makeup आर्टिस्ट हूँ, आपको अगर कोई वेडिंग है या फिर कोई फंक्शन है तो मैं makeup करती हूँ। अगर आपका बहुत ही बड़ा ऑर्डर है तो भी मैं लेती हूँ, हमारी पूरी टीम है। सो, या आप मुझे ऑर्डर दे सकते हो। इंक्वायरी के लिए मुझे मेल मेल कर सकते हो आप, ईमेल आईडी सब कुछ मेंशन है। अभी हम लोग जा रहे हैं, मैं जा रही हूँ दस तारीख को गोवा, वहाँ पे वेडिंग है तो, और हमारी पूरी टीम है वहाँ पे। मेरी फ्रेंड और मैं दोनों साथ में करते हैं, वो भी बहुत ही बड़ी makeup आर्टिस्ट है और मैं फ्रीलांसर makeup आर्टिस्ट हूँ। ओके सो मैंने यहाँ पे ऐसे थोड़ा सा पर्पलिश, मतलब बरगंडी कलर है, ये बरगंडी कलर लगाया है और उसके साथ मैं ये पिंकिश कलर ब्लेंड कर कर रही हूँ यहाँ पे ऐसा।
और मुझे और भी ग्रीन कलर चाहिए थोड़ा, क्योंकि वो पॉपअप तो होना ही चाहिए। ओके, बहुत ही अच्छा makeup हुआ है। और मैं यहाँ पे भी ग्रीन कलर ही लगाने का सोच रही हूँ। क्या लग रही हूँ, एक ही आई इसमें आई शेडो है फिर भी। आ, मैंने ना माइंड चेंज कर दिया है, मैं नीचे ग्रीन कलर नहीं करने वाली हूँ। नीचे मैं बरगंडी कलर लगा रही हूँ। थोड़ा काजल लगाती हूँ जिससे आईज थोड़ी बड़ी लगे। सो, मेरी आईज कंप्लीट हो गई है। अभी हम लोग करेंगे मस्कारा। तो पहले मैं कर ले कर लेती हूँ मेरे आई लैशेस कर्ल्स। ये है मेबेलिन का hyper curls hyper curls waterproof mascara, और इसको मैं पहले ऐसे कोट करती हूँ हमेशा और फिर ऐसे अप्लाई करती हूँ अच्छे से। हम्म इससे ना बहुत ही मतलब बड़ी बड़ी लैशेस दिखती है आपकी। और थोड़ा नीचे से नीचे भी लगा देते हैं। नीचे मैं सोच रही हूँ मुझे थोड़ा स्मोकी टाइप करना है, तो नीचे मुझे आई शेडो भी लगाना पड़ेगा। तो अभी हम लोग करेंगे लिप लाइनर। अभी और भी लिपस्टिक लगने वाली है। आ, शायद मैं इसमें रेड ऐड करूँ। मैंने इसमें डाल दी है क्योंकि ये पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी थी लिपस्टिक, तो मैंने इसमें वेस्ट क्यों करूँ मैं, तो मैंने सोचा कि मैं इसमें डाल दूँ। मैं थोड़ा ओम्ब्रे इफेक्ट दे रही हूँ। तो ये कलर बहुत ही प्रिटी लग रहा है लिप्स का। ओके, ब्रोंजर लगाना मैं भूल गई हूँ। ब्रोंजर इम्पोर्टेंट है बहुत ही।
So guys, ये था मेरा आज का makeup लुक जो कि कंप्लीट हो चुका है और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है, मुझे बहुत ही पसंद है। मैं सोच रही हूँ कि मेरी एनिवर्सरी पे मैं ये वाला ही makeup करूँ, क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि मैं ब्लैक ही आउटफिट पहनना चाहती हूँ। मुझे मैं ना ब्लैक कलर के मेरे पास बहुत सारे कपड़े हैं और black is my happy colour. So yeah मुझे बहुत ही makeup अच्छा लगा। आप मुझे रेट कर सकते हो ten out of one two three four five six, आपको जितना भी अच्छा लगे उतना रैंक दे सकते हो। और हिट the like button अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना मेरी चैनल को, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते। आप सब्सक्राइब कर दो, हमें हेल्प मिल जाएगी, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है। So please subscribe my channel. और मैं इंस्टाग्राम पे भी बहुत ही एक्टिव हूँ, तो मुझे आप वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो। सो या आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.